Hello everyone, this is Swati, your English educator from Magnet Brains. और हम आज स्टार्ट करने वाले हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो क्लास फोर से लेके क्लास एट क्या हर क्लास में आता है, which is reading comprehension. Comprehension का मतलब क्या होता है? किसी चीज़ को समझना, कॉम्प्रीहेंड करना, ठीक है। कॉम्प्रीहेंड करने का मतलब जैसे इस वक्त मैं आपसे बात कर रही हूँ, I am talking in a language जो कि आप समझ पा रहे हो, मेरी बात आप तक पहुँच रही है और आप उसे समझ पा रहे हो, इसका मतलब आप उसे कॉम्प्रीहेंड कर रहे हो, ठीक है। सपोज इस वक्त मैं जाती हूँ और मैं किसी स्पेनिश बंदे से बात करती हूँ एंड सपोज वो मुझसे स्पेनिश में बात करने लगे, मुझे स्पेनिश नहीं आती, तो क्या मैं उसकी बातों को समझ पाऊंगी? नहीं, तो मैं कहूँगी मैं उसकी बातों को कॉम्प्रीहेंड नहीं कर पा रही। सिमिलरली मैं अगर आपको एक लेटर दूं जो कि let's say Persian language में लिखा हो या इजिप्शियन लैंग्वेज में कोई सी लिखा हुआ हो, तो आप उस चीज़ को नहीं समझ पाओगे, राइट right? क्योंकि आप उस चीज़ को कॉम्प्रीहेंड ही नहीं कर सकते, आप उसको समझ नहीं पाओगे। तो कॉम्प्रीहेंशन, रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन का मतलब होता है when you read a book, आप कोई बुक पढ़ रहे हो, आप अपने आंसर्स पढ़ रहे हो, आप कोई क्वेश्चन रीड कर रहे हो, आप मैथ्स में कोई वर्ड प्रॉब्लम रीड कर रहे हो, प्रॉब्लम कहाँ आती है? हम उसे कॉम्प्रीहेंड नहीं कर पाते, ठीक है। हम कॉम्प्रीहेंड क्यों नहीं कर पाते? क्योंकि मे बी हमें ग्रामर का नॉलेज नहीं है, या मे बी हमें कुछ वोकैबुलरी नॉलेज हमारा कम है, या हमें इंग्लिश में सेंटेंस स्ट्रक्चर का नॉलेज नहीं है, ठीक है। तो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का मतलब है कुछ भी आपके पास एक पैराग्राफ है, एसे है, कोई भी रीडिंग स्ट्रक्चर है जिसे आपको पढ़ के समझना है। अब अगर आप उसे नहीं पढ़ पाओगे तो वो आपके लिए क्या है? वो सिंबल्स हैं। जैसे अगर कोई इलिटरेट है, ठीक है, सपोज कोई इलिटरेट आदमी है जिसके लिए मैंने लिखा ए बी सी, तो उसको क्या लगेगा? उसको लगेगा कि यार ये तो कुछ उसने बनाया है जो ऐसा दिख रहा है, कुछ है जो ऐसा दिख रहा है और कुछ जो ऐसा दिख रहा है, उसके लिए सिंबल्स हैं। सपोज मैं आपको बोलूं कि ये जो है ना, ये और ये, can you tell me what is this written? तो अगर मैंने तेलुगु में कुछ लिख दिया तो आप बोलोगे मैम जलेबियां बनाई हैं आपने, इससे अलावा तो कुछ नहीं समझ में आ रहा। तो a person who does not understand the language will not be able to comprehend it. तो जो हम रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पढ़ रहे हैं इसका मतलब ये है आपका इंग्लिश पे वो कमांड होना चाहिए जिससे आप कोई भी पैसेज पढ़ो आप उसको समझ पाओ, फिर उसके क्वेश्चंस के आंसर भी दे पाओ, ठीक है। तो ये कैसे करना है ये अभी हम समझने वाले हैं। इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, इस वीडियो में हम अंडरस्टैंड करेंगे कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन होता क्या है, why are reading comprehension skills important, ये रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स क्यों इंपॉर्टेंट है, and last how to improve reading comprehension skills, कि किस तरीके से आप इंप्रूव कर सकते हो अलॉन्ग विद सम एग्जाम्पल्स, ठीक है।
सो, सबसे पहले हमें, अगर हम किसी से बात कर रहे हैं, किसी से भी अगर आप बात कर रहे हो, आप चाहते हो सामने वाला आपकी बात समझ जाए। We want to be understood when we speak and for people to understand what we write. मतलब अगर मैं किसी से बात कर रही हूँ तो मैं जो बोल रही हूँ, whatever I am speaking, I want to be understood. Similarly अगर मैं कुछ लिख रही हूँ, I want the person who is reading what I have written to be understood. मतलब वो चाह, मैं चाहूंगी कि मैंने जो भी लिखा है वो समझ जाए। Comprehension is the goal of communication. Obviously अगर आप किसी से कम्युनिकेट कर रहे हो, अगर मैं आपसे बात कर रही हूँ तो मेरा गोल क्या है कि जो मैं कह रही हूँ वो आप समझ जाओ, इसका मतलब आप उस चीज़ को कॉम्प्रिहेंड कर पाओ, ठीक है। Comprehension means the ability to understand something. So finally आपको समझ में आ गया है कि कॉम्प्रिहेंशन का मतलब क्या है, किसी चीज़ को समझने की एबिलिटी, ठीक है। नाउ रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन क्या होता है? Reading comprehension is the act of understanding what you are reading. Simple. Reading comprehension मतलब कोई भी चीज़ अगर मैं रीड कर रही हूँ और अगर मुझे वो समझ में आ रही है, इसका मतलब मैं अपना जो रीडिंग पार्ट है उसे कॉम्प्रिहेंड कर पा रही हूँ। Reading comprehension is the ability to process what is being read. जो आप रीड कर रहे हो उसको आप प्रोसेस कर पा रहे हो, उसका मीनिंग समझ पा रहे हो, जो भी ऑथर बताना चाह रहा है, बोथ टेक्सचुअली एंड सब टेक्सचुअली। इसका मतलब क्या होता है, जैसे ऑथर ने कुछ ईडियम्स यूज किए, अब ईडियम्स हमें पता है, ईडियम्स वो ग्रुप ऑफ वर्ड्स होते हैं जिनका लिटरल मीनिंग नहीं होता। जैसे कि if I say oh my god I can not step out, it's raining cats and dogs. अब आपको अगर इस ईडियम का मतलब नहीं पता, आप बोलोगे कुत्ते बिल्लियां गिर रहे हैं, ये क्या बोल रही है मैम, तो आप उस चीज़ को कॉम्प्रिहेंड नहीं कर पाओगे। बट if you understand कि इस ईडियम का मतलब है that it is raining heavily, तो आप उस चीज़ को कॉम्प्रिहेंड कर पाओगे, आप उसका मतलब समझ पाओगे। तो देयर आर टाइम्स जब ऑथर जो है कुछ लिखता है लेकिन उसको टेक्सचुअली मतलब आपको सीधा सीधा समझा दिया उसने, सब टेक्सचुअली मतलब where you have to read between the lines. Read between the lines मतलब जो बात कही है वो तो समझ में आनी चाहिए, जो बात नहीं कही है वो भी उन इमोशंस को भी आपको समझना पड़ता है। And make inferences based on prior knowledge. और ये पूरा पढ़ने के बाद आप अपना ओपिनियन देते हो, जो आपने पढ़ा है उस बारे में आप क्या कहना चाहते हो, ठीक है। Now there are two elements that make up the process of reading comprehension. दो चीजें होती हैं, एक होता है वोकैबुलरी नॉलेज और एक होता है टेक्स्ट कॉम्प्रिहेंशन। आपका वोकैबुलरी नॉलेज बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि अगर मैंने आपको बोला hey you know what, it's like you know I like that girl, she has an amiable पर्सनालिटी। आप बोलोगे कौन सी personality ma'am? Amiable personality. Amiable का मतलब होता है अ फ्रेंडली पर्सनालिटी, ठीक है। या मैंने बोला आज मैं जो हूँ पढ़ा भी रही थी और खाना भी बना रही थी साइमल्टेनियसली। यू से साइमल्टेनियसली मतलब, इसका मतलब दो चीजें जो आप एक ही टाइम पे कर रहे हो। Now if you do not have a proper vocabulary knowledge, I am not asking you to be a dictionary, चलता फिरता डिक्शनरी बनने को नहीं कहा मैंने, but if you do not have the basic vocabulary knowledge तो क्या होगा, आप जो हो उस चीज को समझ ही नहीं पाओगे, कॉम्प्रीहेंड ही नहीं कर पाओगे। सिमिलरली टेक्स्ट कॉम्प्रीहेंशन, इसका मतलब जो लिखा हुआ है वो आपको समझ में आना चाहिए। Okay, Prior knowledge, language fluency and the ability to make inferences will also play a role in readers' comprehension. तो सपोज आपको कोई अनसीन पैसेज दिया है, अगर आपको अनसीन पैसेज दिया है अबाउट ट्रीज, तो रिमेंबर हमारे पास ऑलरेडी एक नॉलेज है ट्रीज के बारे में, आप जानते हो, आप तुरंत कनेक्ट करते हो और चीज़ों को बेटर तरीके से समझते हो। जैसे मैंने आपको कहा इंडस्ट्रियस, आप बोलोगे इंडस्ट्रियस मतलब मैंने कहा हार्ड वर्किंग। अब hard working is a word that you already know, तो जैसे ही मैंने इंडस्ट्रियस कहा अब आप कनेक्ट कर सकते हो और आप उस चीज को समझ पाओगे, ठीक है। तो आपके पास जो पहला नॉलेज है, ऑलरेडी जो आपके पास नॉलेज है, इसके अलावा आपकी लैंग्वेज पे क्या कमांड है और आपका एबिलिटी टू अंडरस्टैंड कि वो कहना क्या चाहता है, इसका कंक्लूजन क्या है, इससे वो क्या बात बताना चाहता है, इन्फ्रेंस क्या ड्रॉ करना चाहता है, ये सारी चीज़ें जो होती हैं रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को हेल्प करती हैं। You are able to read and comprehend it better अगर आपके पास ये सब होता है। वोकैबुलरी नॉलेज, ठीक है, पहले का जो भी नॉलेज होता है, लैंग्वेज पे आपका क्या कमांड है और क्या आप कितने अच्छे से जो ऑथर बोल रहा है उसको समझ पा रहे हो। Okay, now why is reading comprehension so important? Guys, it is important. अगर आप कोई क्वेश्चन के आंसर्स लिखना चाहते हो, बहुत बार ऐसा होता है कि आप क्वेश्चन नहीं समझ पाते। मैथ्स, वर्ड प्रॉब्लम्स में कितने लोगों को इश्यू होता है, आप वर्ड प्रॉब्लम्स को इसीलिए नहीं समझ पाते क्योंकि आप उसे कॉम्प्रिहेंड नहीं कर पाते। आप सिर्फ इंग्लिश की बात मत लो, आप कोई भी लैंग्वेज की बात लो, अगर उस लैंग्वेज के वर्ड्स को, उसके फ्रेजेस को, उसके प्रोवर्ब्स को, वोकैबुलरी को अगर आप समझ नहीं पाओगे तो आप उसे कॉम्प्रिहेंड नहीं कर पाओगे। इसका मतलब जब आपने कॉम्प्रिहेंड ही नहीं किया तब आप उसको आंसर्स उसके कैसे लिख के आओगे, क्योंकि क्वेश्चन ही समझ में नहीं आया, राइट right? अगर आप कोई बुक पढ़ना चाहते हो या आप कोई आर्टिकल पढ़ना चाहते हो तो आपके लिए comprehension is the first step. So without comprehension जो रीडिंग है वो कुछ नहीं है, ऐसा लगेगा टेक्स्ट मैंने ना सिंबल्स बना दिए हैं। जब आप, जब तक आप उसे कॉम्प्रिहेंड नहीं कर पाओगे तब तक वो सिर्फ कुछ सिंबल्स हैं आपके लिए जो मीनिंगलेस होते हैं।
Reading comprehension is important because without it reading doesn't provide the reader with any information. अगर रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन प्रॉपर नहीं है तो आपको पढ़ लिया भले आपने पूरा, कितनी बार ऐसा होता है कि मैम आपको बोलती है चैप्टर रीड करो, आप पूरी चैप्टर रीड कर लेते हो बट दिमाग में कुछ नहीं जाता। क्यों? क्योंकि maybe you are not able to comprehend it, तो वो रीडिंग पूरा वेस्ट हो जाएगा, right? How to improve your reading comprehension skills? Practice. आप प्रैक्टिस करोगे, जब भी आप प्रैक्टिस करोगे you will come across new words, नए वोकैबुलरी वर्ड्स आपको मिलेंगे, आपको नए तरीके से कुछ इडियम्स मिलेंगे, फ्रेजेस मिलेंगे, सेंटेंसेस आपको लगेगा अच्छा ये ऐसे भी लिखा जा सकता है। But when you will concentrate and practice, एक बार के बाद धीरे-धीरे आप उसमें स्किल करने लग जाओगे, आप उसमें बहुत ज़्यादा अच्छे हो जाओगे, ठीक है। Next is improve your vocabulary. Vocabulary improve करने के बहुत सारे तरीके हैं। आप यूट्यूब पे वीडियोस देखोगे, there are loads of videos, लेकिन वोकैबुलरी इन्हांस करने का सबसे अच्छा तरीका ये होता है, डोंट गो कि एक दिन में मैं 50 वर्ड्स लर्न कर लूँगा, नहीं। आपको जो वर्ड्स ऑलरेडी पता हैं, ठीक है, उन वर्ड्स से रिलेटेड वर्ड्स अपने इसमें ऐड करते जाओ। जैसे कि इफ यू रिमेंबर ग्रामर के इनिशियल वीडियोस में what did we do, suppose if I know that you know angry is a word that I already know और happy is a word that I already know. अब मैंने जो मेरी एग्जिस्टिंग वोकैबुलरी है, जो मेरे यहाँ पे जो डिक्शनरी है, उसमें हैप्पी वर्ड स्टोर्ड है। अब मैंने क्या किया, हैप्पी वर्ड के साथ ही तीन वर्ड्स और लगा दिए। जैसे मैंने हैप्पी के साथ बोला जुबिलियंट, या मैंने बोला हैप्पी के साथ मैंने बोला ग्लैड, या मैंने हैप्पी के साथ बोला, uh, you know exuberant. अब ये वर्ड्स मैंने अपने लिए लिखे, ठीक है। Also remember you can create a notebook. एक नोटबुक क्रिएट करो, ठीक है। जब भी कोई नया वर्ड आए, आप मैक्सिमम, जरूरी नहीं है कि एक दिन में 10 वर्ड लिख दो, 5 वर्ड्स उस नोटबुक में लिखो, ठीक है। And when you know a word, उसके बाद आप उसका मीनिंग लिखो और एक एग्जाम्पल सेंटेंस लिखो ताकि आपको पता हो कि उसको यूज कैसे करना है, ठीक है। Once you are done with that, every time बस 5 मिनट लगते हैं, just go through it, flip the pages, धीरे धीरे आपकी आँखों को और आपके दिमाग को याद हो जाएगा, ठीक है। This is how you will improve your vocabulary. And yes, एक दिन में minimum 30 minutes you have to read. आप न्यूज़पेपर रीड कर रहे हो, आपको मैगजीन रीड करना है, जो करना है। And remember, start with something light. Newspaper magazine starting में पढ़ोगे तो you will feel you will fall asleep, नींद आ जाएगी, मजा ही नहीं आएगा। Start with something that you like, maybe a comic book.
Okay, maybe a story book, something that is like you know fun for you. And similarly आप जो हो जब एकदम एक जैसे ना आगे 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 बढ़ते जाओगे, then there will be a day जब आपकी लैंग्वेज पे कमांड इतना अच्छा हो जाएगा कि आप सोच भी नहीं सकते। ठीक है, नेक्स्ट is skim first. अब हम यहाँ बात कर रहे हैं एक अनसीन पैसेज की। अनसीन पैसेजेस में रिमेंबर, जैसे आपके पास एक बहुत बड़ा पैसेज है, ठीक है, इस पैसेज के बाद आपके पास आता है इस क्वेश्चन को आंसर करो। अब ये पैसेज ना क्या करते हैं, बहुत सारे बच्चे सबसे पहले क्वेश्चंस पढ़ते हैं, उसके बाद जाते हैं अपने पैसेज पे। आप गलत नहीं करते, लेकिन इसमें एक छोटा सा स्टेप और इंक्लूड करो। पहले स्किमिंग कर लो। स्किमिंग का मतलब होता है जो आपकी आंखें फटफट फटफट देख लेती है ना, बहुत फटाफट पढ़ना without going into the details. एक बार जो आप तुरंत एक रीड मार लेते हो, जिससे क्या हो जाता है, आपको लगता है अच्छा अच्छा अच्छा, बेसिकली आपको इतना समझ में आ जाता है पैराग्राफ किस बारे में है। ठीक है, do the skimming first and then go to the question answers. Understood? Ask questions. अब यहाँ पे इतना याद रखना कि आप कोई भी चीज को समझना चाहते हो, जैसे अगर मैंने आपको फिजिक्स में कुछ पढ़ाया या केमिस्ट्री में कुछ पढ़ाया या हिस्ट्री में कुछ पढ़ाया, आपको समझ में आ गया है तब आपको पता चलेगा जब आपसे मैं क्वेश्चंस करूंगी। सिमिलरली आप खुद से क्वेश्चंस करो, ठीक है। तो अच्छा इसमें ये, ये बताना चाहता है, इसका मतलब ये अगर ये पूछता है तो इसका आंसर ये होना चाहिए। Ask questions about the passage, उससे क्या होगा, आपको क्लैरिटी मिल जाएगी and you will get to understand कि हाँ ये पैसेज मुझे अच्छे तरीके से समझ में आ चुका है। Use context clues. बहुत बार ऐसा होता है कि अगर आपका वोकैबुलरी नॉलेज अच्छा भी है तो कुछ वर्ड्स होते हैं जो आपको नहीं समझ में आते, मुझे भी नहीं आते। There are so many words, क्योंकि again I am telling you we are not dictionaries over here, और every day so many words are included, कितने सारे नाउन्स इंक्लूड होते हैं। तो अगर कोई वर्ड है जिसका मतलब आपको समझ में नहीं आया है, then read the sentence. Sentence के अकॉर्डिंग आपको उस वर्ड का मतलब समझ में आ जाएगा। सेंटेंस के अकॉर्डिंग आपको ये पता चल जाएगा इस वर्ड का मीनिंग शायद ये होगा, ठीक है। इसको बोलते हैं कॉन्टेक्स्ट क्लूज। जो आपको टेक्स्ट लिखा है वो आपको क्लू देता है कि इसका मतलब क्या हो सकता है, and it's okay, and then you can understand and move ahead, ठीक है। Next is summarise. Summarising is very important. अभी हम लोग एक और वीडियो देखने वाले हैं जिसमें हम देखेंगे समरी राइटिंग कैसे की जाती है, किसी भी चीज़ को समराइज कैसे किया जाता है। समराइज करने का मतलब सिंपल इतना होता है, आपके पास जितना भी बड़ा टेक्स्ट है, एसे है, पैसेज है, उसको आप अपने वर्ड्स में कम से कम शब्दों में only highlighting the key points आप जो बताते हो उसे कहते हैं समराइज। अब आपने पूरा पैसेज देख के अगर उसे समराइज किया, इसका मतलब that you have understood it well, ठीक है।
Next is make inferences. Make inferences मतलब जो लिखा है और जो नहीं लिखा है दोनों पढ़ना है। जो ऑथर ने सीधा सीधा कह दिया है और जो ऑथर कहना चाहता है उसके फीलिंग्स, उसके इमोशंस, आपको वो इन्फरेंसेस भी समझने पड़ेंगे। इन्फरेंसेस का मतलब होता है you know you have to read between the lines. Reading comprehension is about understanding what is being said textually and subtextually. मतलब जो उसने कहा है और जो वो कहना चाहता है, ये दोनों चीजें हमें समझनी पड़ती हैं, ठीक है। नेक्स्ट इज विजुअलाइज। ये तो बहुत हेल्प करता है, मतलब आपका इमेजिनेशन जो आपका पावर है उसको आपको करना है एलिवेट। आप जब भी कोई चीज़ पढ़ रहे हो उसको विजुअली इमेजिन करने की कोशिश करो। सिमिलरली अगर आप हिस्ट्री में भी पढ़ रहे हो, साइंस में भी पढ़ रहे हो, अगर सपोज कोई बहुत बड़ा आंसर है उसको विजुअलाइज करने की कोशिश करो, क्योंकि जब आपकी आंखों के सामने एक स्टोरी बन जाती है so it helps you to understand and retain it. आप उसको याद रख पाते हो, वरना आप भूल जाओगे, ठीक है। And now we are going to see कि अगर आप कोई भी कॉम्प्रिहेंशन में क्वेश्चंस कर रहे हो, कोई आपके पास एक रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है, अगर अब आपको उसके क्वेश्चन सॉल्व करने हैं तो आप किस तरीके से करोगे। सबसे पहला, read the passage twice to understand the theme and the main ideas given in the passage, ठीक है। सबसे पहले पैसेज को दो बार पढ़ो। जब आप उसको समझ लोगे तो क्या होगा, आपको पता चल जाएगा वो किस चीज के ऊपर बेस्ड है, किस टॉपिक के ऊपर बेस्ड है और मेन आइडिया क्या है। जैसे अगर मैं आपको बात कर रही हूँ, कोई है जिसमें मैं बता रही हूँ कि एयर पोल्यूशन से ये हो जाता है, नॉइस पोल्यूशन से ये हो जाता है, स्मोक पोल्यूशन, स्मोक से ये एयर पोल्यूशन बढ़ रहा है, आपको समझ में आ गया पूरा आइडिया किसके बारे में है, पॉल्यूशन के बारे में। आप मेन जो बात कर रहे हो वो किसके बारे में बात कर रहे हो, पॉल्यूशन के बारे में बात कर रहे हो, and you are talking, talk, uh, talking about the different types of pollution, ठीक है। तो आप जब दो बार रीड करोगे आपको उसका मेन आइडिया और आपको उसका थीम समझ में आ जाएगा। After understanding the passage, read the questions based on the passage. अब आपने पूरा पैसेज पढ़ लिया, अब आप क्वेश्चंस में जाओ, search for their answers in the passage. अब इसमें मैं आपको सजेस्ट करूंगी, instead of reading it twice, read the passage once, go to the questions. अब क्वेश्चंस में जो पूछा है उसको अंडरलाइन कर लो ताकि आंखें बार-बार उस चीज को देखें, और सिमिलर वर्ड जहां पे भी पैसेज में मिलता है उसको अंडरलाइन कर लो, ठीक है। Now read the question again and see what is the answer, what is the possible answer for your question. Go through the questions and answers again. अब आपने वापस जब पूरा लिख लिया, again read it once to understand कि हाँ आपने सही आंसर लिखा है, क्या आप सही क्वेश्चन को सही तरीके से रिप्लाई कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। Now write down the answers in your own words. Remember, reading comprehension में आपके मार्क्स कट जाते हैं अगर आपने सेम जो ऊपर लिखा है वैसे का वैसा छाप दिया।
हमेशा try to answer in your own words. अगर कुछ नहीं तो सिनोनिम्स यूज कर लो, लेकिन अपने वर्ड्स में थोड़ा बहुत चेंजेस करना ही चाहिए। Avoid reproducing parts of the given passage, मतलब ऐसा मत करना कि ऊपर जो लिखा है वैसा का वैसा नीचे छाप दिया, अदरवाइज क्या होगा, मार्क्स कट जाएंगे। Also don't give any comments और ओपिनियंस, तो मैं अपने मन से कुछ ऐड नहीं करना है, अपना कोई ओपिनियन नहीं देना, कोई कमेंट नहीं देना, जो ऊपर लिखा है उसमें से ही आपको लिखना है, ठीक है। See that the answers are clear, brief and to the point and free from irrelevant details. आपको उसने पूछा है वो कहाँ रहता था और आपको जस्ट आंसर बड़ा करना था, तो आपने ये भी बता दिया वो कहाँ रहता था, वो क्या करता था, उसका नेचर कैसा था। हमें ज़रूरी नहीं है। Avoid irrelevant details, irrelevant details हमको नहीं देने, आंसर्स क्लियर होने चाहिए और टू द पॉइंट के होने चाहिए। Use the same tense in answering questions in which they are asked. अगर कोई क्वेश्चन आपको पास्ट टेंस में पूछा गया तो भाई पास्ट टेंस में ही आंसर करो। अगर कोई प्रेजेंट कंटिन्यूस में पूछा है तो प्रेजेंट कंटिन्यूस में आंसर करो। ये नहीं कि उसने पूछा किसी और टेंस में, अपन आंसर किसी और टेंस में दे दें। Revise your answers correcting spelling and grammatical mistakes. जब आपने पूरे आंसर्स लिख लिए तो obviously you will have to go and check कि आपने कोई स्पेलिंग मिस्टेक तो नहीं करी है, कोई ग्रामेटिकल मिस्टेक तो नहीं करी है, specially when you are writing the names. तो क्या होता है, लोग ना ऊपर तो पढ़ लेते हैं, फिर नाम अपने मन से लिख देते हैं, मतलब स्पेलिंग का पूरा कचरा हो जाता है वहां पे, ठीक है। सो अंडरस्टैंड दिस थिंग कि स्पेलिंग्स जो है मोस्टली जो डिफिकल्ट स्पेलिंग्स होती है वो पैराग्राफ में लिखी होती है, आप जब कॉपी कर रहे हो तो ध्यान से करो, ठीक है। अब हम कुछ देख लेंगे एग्जाम्पल पैसेजेस। ये जो एग्जाम्पल पैसेजेस हैं अराउंड 2 टू 3 पैसेजेस हम देखेंगे जिसमें कुछ क्वेश्चंस हैं, उनको अपन आंसर भी करेंगे, ठीक है। A giant in height and health, with long hair, wearing a bottle green fur-lined overcoat and round cap on his head, Oscar de Souza arrived in New York on 2nd of January 1882 on a lecture tour. अब देखो यहाँ पे बता रहे हैं वो, अभी हम पहले एक बार पूरा रीड कर लेते हैं, ठीक है, अंडरलाइन भी करते जाएंगे। यहाँ पे वो फिजिकल डिस्क्रिप्शन दे रहे हैं, किसकी बात हो रही है, ऑस्कर डिसूजा की, जो कहाँ पे आया, न्यूयॉर्क में आया था सेकेंड ऑफ जनवरी 1882। क्यों आया था, एक लेक्चर टूर पे आ रहा था। अब मैं रीड करते हुए जा रही हूँ। He was annoyed by reporters. कैसा था वो, अनॉयड था, किसकी वजह से, रिपोर्टर्स की वजह से। Who asked him unimportant questions. क्यों अनॉयड था, क्योंकि उन लोगों ने बहुत ही स्टूपिड क्वेश्चंस किए थे। Such as how he liked his eggs fried. उसको अपने अंडे कैसे पसंद है, मतलब किस तरीके से वो अंडे खाना पसंद है, वो ऑमलेट खाता है, भुजी खाता है, या you know sunny side up खाता है। How he trimmed his finger nails. अब ये कोई टीचर है जो एक लेक्चर टूर पे आया है, उससे आप ऐसे क्वेश्चंस कर रहे हो। How he trimmed his finger nails मतलब वो अपने नाखून कैसे काटता है।
And what temperature he preferred his bath to be, जब वो नहाता है तो उसे गर्म पानी पसंद करता है या वो ठंडा पानी पसंद करता है। His answers showed a total lack of interest. उसके जो आंसर्स थे समझ में आ रहा था कि वो बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं है इन क्वेश्चंस में, ठीक है। However, when he stepped ashore, however जब वो इन सब चीज़ों से थोड़ा साइड होके हट गया, द कस्टम्स ऑफिशियल आस्क्ड, जो कस्टम का जो ऑफिसर था उसने उनसे पूछा, have you anything to declare, क्या आपको कुछ डिक्लेयर करना है। इसका मतलब क्या होता है, जब आप कस्टम्स में जाते हो, ठीक है, तो जैसे आप एयरपोर्ट पे हो और आप कस्टम ऑफिसर के पास जा रहे हो, तो वहाँ पे क्या होता है, वो बोलते हैं कि is there anything that you want to declare, मतलब आपके पास ऐसी कोई चीज़ है जो आपको लेके जा रहे हो, मे बी अलाउड नहीं है या एनीथिंग, तो वो कुछ डिक्लेयर करने के लिए पूछता है। एंड विथ कस्टमरी स्टाइल, मतलब जो आपके जो ये डिसूजा सर हैं वो एकदम स्टाइल में क्या बोलते हैं, no I have nothing to declare except my genius. अब इसका मतलब क्या होता है, यहाँ पे आया हमें बाकी पैराग्राफ तो बहुत इजी था, हमने समझ लिया। I have nothing to declare, मेरे पास डिक्लेयर करने के लिए कुछ नहीं है, एक्सेप्ट माई जीनियस, मेरे जीनियस के अलावा। अब आप इसको यहाँ होल्ड करो, इसको अंडरलाइन डबल अंडरलाइन कर लो, क्यों? क्योंकि इस पे बेस क्वेश्चन पक्का आएगा। ये हो गया। अब हम जाएंगे, एक बार पूरा पैराग्राफ पढ़ा, अब हम जाएंगे क्वेश्चन आंसर्स में। तो यहाँ पे देखो, mention two details of Oscar's physical appearance when he came to New York. तो ऑस्कर जब न्यूयॉर्क आया था तो वो कैसा दिख रहा था, फिजिकल अपीयरेंस का मतलब होता है फिजिकली वो कैसा दिख रहा था, आपको वो बताना है। तो ये चीज हमने देखी थी, यहाँ पे क्या लिखा हुआ था, a giant in height and health, मतलब उसकी हाइट बहुत ज्यादा थी, विथ लॉन्ग हेयर, उसके बाल बहुत ज्यादा लंबे थे। And what was he wearing, he was wearing a bottle green fur lined overcoat, वो एक bottle green fur lined overcoat पहना हुआ था अलॉन्ग विद अ कैप। तो यहाँ पे जब आपको क्वेश्चन किया है टू डिटेल्स बोलें, तो आप टू डिटेल्स में सिर्फ इतना डाल दोगे कि उसके बहुत लंबे बाल थे और उसकी हाइट बहुत ज्यादा थी, he was like height like a giant. तो ये हो गया। अभी हम सिर्फ देख रहे हैं कि आंसर्स मिल गए क्या। Why did he come to New York, he came to New York on a lecture tour, ठीक है, ये भी हमें आंसर मिल गया। Oscar D'Souza was not interested in answering the questions of reporters. Why? क्यों नहीं इंटरेस्टेड था? क्योंकि वो लोग अनइम्पोर्टेंट क्वेश्चंस कर रहे थे, सिली क्वेश्चंस कर रहे थे। तो ये आंसर भी समझ में आ गया। Find a word, sorry, what does Oscar D'Souza answer to the custom officers questions show? अब उसने क्या आंसर किया, यहाँ पे आप अपने वर्ड्स में नहीं लिखोगे, क्यों? क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी जो है आप किसी की बात के बारे में बता रहे हो, उसने क्या आंसर किया, तो क्या आंसर किया था, that I he had nothing to declare apart from his genius, ठीक है।
Find a word in the passage which means exceptional ability in a person. Exceptional ability in a person को क्या बोलते हैं? जीनियस। आपके अंदर कोई एक्सेप्शनल एबिलिटी है उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं जीनियस। ठीक है, क्लियर? तो अब हम इसके आंसर्स देख लेते हैं फटाक से। सो, दो फिजिकल अपीयरेंस जो बतानी है, आप बोल सकते हो he was so tall that he looked like a giant, also he had long hair, उसके बहुत लंबे बाल थे और वो बहुत लंबा था। ठीक है, ये पहले क्वेश्चन का आंसर आ गया। सेकेंड क्वेश्चन क्या था? Why did he come to New York? He came to New York on a lecture tour. ठीक है, next is he was not interested in the questions. Why? Oscar D'Souza was not interested in answering the questions of the reporters because they asked him unimportant questions. ठीक है, सपोज ये क्वेश्चन एक मार्क का नहीं है, दो मार्क का है, तो आप कुछ एग्जाम्पल्स भी दे सकते हो, like how he cut his finger nails और how did he like the temperature of his bath and etcetera. Next question is what does Oscar D'Souza answer to the custom officer's question show? उसने क्या क्वेश्चन का आंसर दिया? The answer shows, अब यहाँ पे बोला है उसको कि उसने जो आंसर दिया कि you know I have nothing to declare apart from my genius, मेरे पास मेरे इंटेलिजेंस के अलावा कुछ नहीं है डिक्लेयर करने के लिए। इससे क्या समझ में आता है, क्या शो करता है ये? This shows his wit and sense of humour. इससे पता चलता है कि वो कितना इंटेलिजेंट है और उनका सेंस ऑफ ह्यूमर कितना स्ट्रॉन्ग है। एंड लास्ट क्वेश्चन है कि एक वर्ड जो आपको पैराग्राफ में बता रहा है about the exceptional ability in a person, और वो वर्ड क्या है? जीनियस। ठीक है, दैट इज इट। अब हम एक और क्वेश्चन देखेंगे। Eskimos live in the polar areas. Eskimos जो पोलार एरियाज मतलब क्या होते हैं, जो एक्सट्रीम कोल्ड एरियाज होते हैं, जो टॉप नॉर्थ वाला जो एरिया होता है उसको हम बोलते हैं पोलार एरियाज। ठीक है, तो एस्किमोज कहाँ रहते हैं? पोलार एरियाज में रहते हैं। They are not usually tall but they have powerful legs and shoulders. वो बहुत ज़्यादा टॉल नहीं है, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा टॉल नहीं होते, लेकिन उनके शोल्डर्स बहुत पावरफुल होते हैं और उनके लेग्स बहुत पावरफुल होते हैं। They have a common language and can understand members of another group although they may come from many thousands of miles away. उन सब की एक कॉमन लैंग्वेज होती है और वो लोग दूसरे लोगों को बहुत इजीली समझ जाते हैं, इवन if वो थाउजेंड्स ऑफ माइल्स अवे से आए हों। Marriage is by mutual consent. अब यहाँ पे ऐसे मैरिज की जो होती है, दोनों अगर जो लड़का है और लड़की है वो दोनों अग्री करते हैं तो शादी हो जाती है। They do not have a special marriage ceremony. उनके जैसे हमारे यहाँ शादियों में एकदम प्रॉपर सेरेमनी होती है, वहाँ कुछ नहीं होती है। Eskimos live by hunting and fishing. Eskimos जो हैं वो जो है हंट करते हैं और फिशिंग करते हैं and that's how they survive.
The Eskimo snow house, which is called igloo, is very well known. अब हमें इग्लूज पता है, ठीक है, वो जो होते हैं ना, जो स्नो के इस तरीके से जो घर होते हैं उसे इग्लूज कहते हैं, तो इनको स्नो हाउसेस कहते हैं। अपन को लगता है वो पूरे स्नो से ऊपर बने हुए हैं, but in fact Eskimos usually live in houses made of wood and turf. Eskimos हमें लगता है वो लोग ये ना जो जितने इग्लूज हैं वहाँ रहते हैं, लेकिन एक्चुअली एस्किमोज उन घरों में रहते हैं जो वुड, लकड़ी और टर्फ का बना होता है। टर्फ का मतलब होता है जो घास से पूरा, जो भूसे से पूरा ऊपर जो कवर कर देते हैं। When they are not hunting and working, अब जब वो हंट नहीं कर रहे हैं या काम नहीं कर रहे हैं, Eskimos like to carve. Carve मतलब क्या होता है, जैसे एक पत्थर हुआ, पत्थर में कोई डिजाइन बनाना, मतलब उसको जो है किसी शार्प एज वाली चीज से उसको आप जो बनाते हो, या लकड़ी पे कोई जो डिजाइन बनाते हो उसको कहते हैं हम कार्व करना। They use ivory and wood and they often make very beautiful object. वो आइवरी, आइवरी क्या होती है, जो, जो आपका एलिफेंट का ट्रंक होता है, ठीक है, तो वो आइवरी को यूज करते हैं और लकड़ी को यूज करते हैं और बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल आइटम्स बनाते हैं। Now that is it. अब यहाँ पे इन क्वेश्चंस के अलावा I am also adding one more question, give a suitable title to the passage. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है एंड ऑलवेज रिमेंबर ये क्वेश्चन आता ही है। अगर अनसीन पैसेज है तो आपको पूछेंगे कि इसके लिए एक अच्छा सा टाइटल दो। So let's start doing the answers now. So हम आंसर्स में पहला हमारे पास क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन है what do the Eskimos look like. Eskimos कैसे दिखते हैं? तो अब आप यहाँ पे देखो हमारा जो पैसेज था, they are not usually tall but they have powerful legs and shoulders. अब ये आ गया कि वो किस तरीके से दिखते हैं, तो आप इसको किस तरीके से लिखोगे, the Eskimos are not tall but they have powerful legs and shoulders. ठीक है, done with the first answer. Second question क्या है, how does a common language help them. तो common language helps them to understand people. तो आप क्या लिखोगे, they can understand members of another group who may be living thousand of miles away. अब क्योंकि उनका एक कॉमन लैंग्वेज होता है तो इवन if जो अदर पीपल हैं वो बहुत थाउजेंड्स ऑफ माइल्स से आए हैं तब भी वो उनको समझ जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है how do they earn their living. वो अपनी जीविका कैसे चलाते हैं, मतलब वो कैसे सर्वाइव करते हैं, बाय हंटिंग एंड फिशिंग। तो हम क्या लिख देंगे यहाँ पे, they earn their living by hunting and fishing. Next question है what activities do they engage in during their spare time. जब वो फ्री होते हैं तब वो क्या करते हैं, तो रिमेंबर जब वो फ्री होते हैं तब वो कार्विंग करते हैं, किस पे, with the help of ivory and wood.
तो यहाँ पे मतलब आइवरी और वुड पे कार्विंग करते हैं, तो आप क्या लिख दोगे, they carve and make beautiful things using wood and ivory during their spare time. तो जब वो फ्री होते हैं तब वो क्या करते हैं, वो ब्यूटीफुल थिंग्स बनाते हैं विथ लाइक वो कार्व करते हैं किस चीज की हेल्प से, आइवरी और वुड की हेल्प से। तो लिख दिया हमने। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, mention the two types of houses Eskimos live in. तो हमें पता है एक तो इग्लूज हैं, उसके अलावा वो लोग वुड हाउस में जो रहते हैं, वुड और किसका बना हुआ होता है वो, यहाँ पे वुड और ग्रास, ठीक है। जो यहाँ पे जो वर्ड है जैसे मैंने आपको बनाया था, जो टर्फ वर्ड है इसका मतलब होता है वो ग्रास का होता है, तो आप उसको टर्फ भी लिख सकते हो, ग्रास भी लिख सकते हो। तो आप क्या बोलोगे यहाँ पे, they have snow houses called igloos but usually they live in houses made of wood and grass. तो आपने आंसर सेम लिखा, अपने वर्ड्स में लिखा है, ठीक है। लास्ट क्या है, find a word from the passage that means agreement, कि उनका एक म्यूचुअल अग्रीमेंट होता है। यहाँ पे यह लिखा हुआ था कि वो लोग शादी कैसे करते हैं, म्यूचुअल कंसेंट। कंसेंट का मतलब होता है कि दोनों जब एक दूसरे से शादी करने के लिए रेडी हो जाते हैं, अग्री करते हैं, उसे बोलते हैं कंसेंट। तो यहाँ पे कंसेंट का जो हमने वर्ड दिया है वो है अग्रीमेंट। अब अगर आपको इसमें कोई टाइटल लिखना हो तो आप टाइटल क्या लिखोगे, जो मैं सेवेंथ क्वेश्चन बोल रही थी इसका टाइटल क्या लिखोगे, आप लिखोगे, जैसे आप कुछ भी लिख सकते हो, I can suggest life of Eskimos, ठीक है, लाइफ ऑफ एस्किमोज। इस तरीके से आप किसी भी टाइटल, मतलब एक टाइटल जो इस पैराग्राफ से रिलेटेड हो वो आप लिख सकते हो, लेकिन टाइटल हमेशा जब भी कोई पैसेज प्रैक्टिस करो उसका टाइटल आइडेंटिफाई करने की कोशिश करना, ठीक है। And now the last passage that we have here for practice is Robert Bruce was the king of Scotland. His country was not free. उनकी जो कंट्री थी वो फ्री नहीं थी, इसका मतलब उनके पास फ्रीडम नहीं, जैसे हम थे, हम ब्रिटिशर्स के अंडर थे, वैसे वो भी किसी के अंडर थे। It was under the English. Same उनकी जो कंट्री थी वो भी उस पर इंग्लिश, जो इंग्लिश पीपल थे वो रूल करते थे। He wanted to free his country, वो चाहते थे कि अब उनकी कंट्री फ्री हो जाए। He made many attempts but all in vain. उन्होंने बहुत कोशिश करी, ऑल इन वेन का मतलब सब पानी में गया, मतलब किसी चीज का फायदा नहीं हुआ। He lost heart and fled into a forest. उनका मतलब उनको, उन्होंने हार मान ली और वो एक फॉरेस्ट में भाग गए। फ्लेड मतलब वो भाग के एक फॉरेस्ट में चले गए। He hid himself in a cave, और उन्होंने अपने आप को एक गुफा में छुपा लिया। He was very sad, वो बहुत दुखी थे। One day he caught sight of a spider.
एक दिन उन्होंने एक स्पाइडर को देखा। It was trying to reach its cobweb. तो स्पाइडर जो था उसके जाल तक पहुँचने की कोशिश कर रही थी, जो उसका वेब बनाती है वो। The cobweb was near the ceiling. अब जो उसका कॉबवेब था वो छत के पास था, सीलिंग के पास था। It made 8 attempts but failed. वो उसने 8 बार ट्राई किया ऊपर जाने का, लेकिन हर बार वो गिर जाती थी, वो फेल हो गई। In its 8th attempt it had reached its cobweb but it again fell down. तो 8th जो उसका अटेम्प्ट था उसमें वो एकदम उसके पास तक पहुँच गई और फिर गिर गई। The king thought that it would not try anymore. तो राजा को लगा बस अब तो ये वहाँ तक पहुँच गई, फिर गिर गई, अब ये नहीं ट्राई करेगी। But it did not lose heart, it tried once more. लेकिन उसने गिव अप नहीं किया और वो एक और बार उसने ट्राई किया स्पाइडर ने कि वो ऊपर पहुँच जाए। This time it got success, और इस बार वो सफल हो गई। The king learned a lesson, और जो राजा था उसको एक सबक समझ में आया। He decided to try once more. उसने वापस जो था English पीपल को हराने के लिए सोचा। He gathered a large army. उसने एक बड़ी सी आर्मी गैदर करी। He attacked the enemy. उसने English पीपल को अटैक किया। He fought bravely. उसने बहुत ब्रेवली फाइट किया। This time he succeeded. इस बार वो जीत गया। His country was free again. He was very happy. Finally उसकी कंट्री जो थी वो वापस फ्री हो गई थी और वो बहुत खुश था। ठीक है, अब हम यहाँ क्वेश्चंस देख लेते हैं। What was the king, who was the king of Scotland? बहुत इजी है। Was his country free? Where did he hide himself? What did he see in the cave? What was the spider doing? बहुत बहुत ही सिंपल क्वेश्चंस हैं। तो who was the king? It was, it was Robert Bruce. Was his country free? No, it was under the rule of English people. ठीक है, he hid himself in a cave. Next question क्या था? क्या देखा उसने केव में? He saw a spider trying to reach its cobweb. उसके बाद वो क्या कर रही थी? The, the spider was trying to reach its cobweb. तो अब इसमें इतना ही लिख सकते हो, he saw a spider. ठीक है, because second question में तो आंसर आप लिख ही रहे हो। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Where was the cobweb? Cobweb कहाँ था? सीलिंग के पास था। What did the king think? King ने सोचा कि अब वो ट्राई नहीं करेगी, वो अपनी होप लूज कर लेगी। Did the spider lose heart? No, it did not. Whom did the king attack? King ने किसे अटैक किया? English पीपल को अटैक किया। How did he fight? He fought bravely. That's it. ठीक है, ये हो गए हमारे आंसर्स। तो ये तो आपके बहुत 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 इजी क्वेश्चंस हैं, ठीक है, लेकिन अब आप इसी में जो है कुछ हायर लेवल के कॉम्प्रिहेंशन प्रैक्टिस कर सकते हो, कुछ इंपॉर्टेंट कुछ ना। तो इसके लिए what I will do is, इसी की लिंक में I will give you some practice questions, ठीक है। तो यहाँ पे आप जो हो यहाँ पे लिंक में प्रैक्टिस क्वेश्चंस देख सकते हो, जिसमें आपको अलग-अलग लेवल के एडवांस लेवल के कॉम्प्रिहेंशंस भी मिलेंगे with questions and answers. So you can go and check them out, ठीक है।
So here we are done with reading comprehension guys. I hope you have understood it well. Thank you so much for watching. If in case आपको YouTube में वीडियोस फाइंड करने में थोड़ी भी प्रॉब्लम हो रही है, then please go and visit our website which is magnetbrains dot com. The moment you go there, आपके पास ये होम पेज अपेयर होगा। Here you have courses. Drop down पे आप जैसे ही क्लिक करोगे, all the available courses will be flashed in front of your eyes. अब आपको जो भी क्लास में जाना है, just click on the tab and आपके सारे सब्जेक्ट्स अपेयर हो जाएंगे उस क्लास के। Click on watch now of whichever subject you want to study. इसके बाद आपके पास पूरी टॉपिक्स अपेयर हो जाएंगे कि कौन-कौन से टॉपिक्स उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में पढ़ाए गए हैं। Whichever topic you want to study, just click on watch now and here you are sorted. Thank you so much. I hope you enjoyed watching this video. Magnet Brains here is trying level best कि आपको किसी भी तरीके की परेशानी नहीं हो और free education shall reach you. ठीक है? I'll see you in my next video. Take care of yourselves. Bye.